तो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Cricket With Chetan पे। तो एक बार फिर से आप सबके लिए लेकर आ गए हैं हम एक और धमाकेदार वीडियो, जिसमें हम कवर करने जा रहे हैं australia और westindies के बीच होने वाले पहले टी ट्वेंटी I मुकाबले को। तो इस वीडियो में हम कवर करेंगे आ, कुछ स्टेट्स प्लेयर के एंड टीम न्यूज़ एंड आखिरी में हम आपको एक इनिशियल टीम भी प्रोवाइड करेंगे। तो जुड़े रहिए वीडियो में, बहुत कुछ खास होने वाला है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो जाते जाते आखिरी में वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाइएगा। तो अगर मैं बात करूँ इस मैच की, तो ये australia और westindies के बीच खेले जाने वाले दो मैचेस की टी ट्वेंटी सीरीज़ का पहला मुकाबला है, जो कि आज भारतीय समय के हिसाब से एक बजकर चालीस मिनट पर शुरू होगा। और वेन्यू की अगर बात करूँ तो ये करारा ओवल क्वींसलैंड का स्टेडियम है। इसको मेट्रोनिक स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है अब। तो आ, आप सबसे एक और रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन नहीं किया है तो जाके सबसे पहले टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल इसलिए आपको ज्वाइन करना है क्योंकि टॉस होने के बाद जो प्लेइंग इलेवन में कोई चेंजेस होता है तो हम आपको वहाँ अपडेट कर देंगे, और हमारी जो इनिशियल टीम में जो जो भी चेंजेस है वो भी हम आपको वहीं अपडेट कर देंगे। तो जाके जुड़ जाइए हमारे टेलीग्राम चैनल से, या फिर आप टेलीग्राम पे जाके डायरेक्ट सर्च भी कर सकते हैं Cricket With Chetan. तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इस मैदान के पिच रिपोर्ट की। तो जो करारा ओवल की जो पिच है वो एक बैलेंस सरफेस सरफेस है, जहां जो शुरुआत में है, है फास्ट बॉलर को स्विंग मिलता है, और जैसे जैसे ये मैच आगे बढ़ता है ये बैटिंग के लिए अच्छी पिच हो जाती है। हालांकि कुछ मिडिल ओवर्स में स्पिनर्स को भी यहाँ हेल्प मिलती है, तो हो सकता है हमें आज थोड़ा बहुत टर्न देखने को मिल सकता है। तो आप gl में स्पिनर्स को ट्राई कर सकते हैं। वहीं अगर मैं एवरेज फर्स्ट इनिंग के जो टोटल स्कोर की बात करूं तो यहाँ पर अभी तक ज़्यादा बड़ा स्कोर देखने को मिला नहीं है। अराउंड फर्स्ट इनिंग में हमें 126 का स्कोर, वहीं सेकेंड इनिंग में 113 का स्कोर ही देखने को मिला है। तो आप समझ सकते हैं यहाँ ज़्यादा रन बनते नहीं हैं। और अगर मैं टोटल टी ट्वेंटी I मुकाबलों की बात करूँ तो अभी तक यहाँ पे टोटल चार मुकाबले खेले गए हैं। वहीं पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने दो मुकाबले जीते हैं, जहां सेकंड बल्लेबाजी करने वाली टीम ने सिर्फ एक मुकाबला जीता है। जहां एक मुकाबला पानी के कारण हो नहीं पाया था तो वो नो रिजल्ट रहा था। और अगर एवरेज स्कोर की बात करूँ तो यहाँ हमें अराउंड 163 का एवरेज स्कोर देखने को मिला है, जो कि ओवरऑल जो यहाँ पे डेमोस्टिक या फिर लीग के जो मुकाबले हुए हैं हमने उनसे निकाला है ये।
state. तो और आगे अगर हम इस स्टेडियम के फोरकास्ट, वेदर फोरकास्ट की बात करें तो अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स यहाँ पे आज का जो दिन का तापमान है वो 21 डिग्री के आसपास रहने वाला है। वहीं रात को ये 16 डिग्री सेल्सियस तक जा सकता है। हालांकि ये जो इंडिया में है ये दिन के हिसाब से मुकाबला हो रहा है, पर जो australia में है ये मुकाबला शाम को सात बजे चालू होगा। तो यहाँ पे रात को 16 डिग्री के अराउंड टेम्परेचर रहने वाला है। वहीं मैं अगर आसमान की बात करूँ तो ये पार्शली क्लाउडी वेदर रहने वाला है वहाँ पे। तो हो सकता है फास्ट बॉलर को इनिशियल ओवर में अच्छी खासी हेल्प मिले। और अगर मैं बारिश की बात करता हूँ तो यहाँ पे मैच के दौरान सिर्फ पचास परसेंट की बारिश होने की संभावना है, तो हो सकता है हमें थोड़ा बहुत इंटरप्शन दिखे और मैच को ज़्यादा कोई इफेक्ट ना हो। वहीं ह्यूमिडिटी यहाँ पे पचपन परसेंट के अराउंड रहने वाली है, तो ज़्यादा ह्यूमिडिटी ह्यूमिडिटी रहेगी नहीं, तो प्लेयर्स को उससे कोई प्रॉब्लम है नहीं। फिर आते हैं प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन पे। तो यहाँ से अगर मैं australia की बात करूँ तो हमें यहाँ से ओपनिंग करते हुए ऑरन फिंच और डेविड वार्नर दिख सकते हैं। वहीं तीसरे नंबर पे यहाँ हमें या तो मिचेल मार्श या कैमरन ग्रीन दिख सकते हैं, दोनों में से कोई भी। तो फिर आते हैं ग्लेन मैक्सवेल, जो कि दो, हमें दोनों सेक्शन से पॉइंट देंगे। ये बॉलिंग भी कर सकते हैं आज, क्योंकि मिडिल ओवर में टर्न देखने को मिला है इस पिच पे। वहीं अगर नीचे बात करूँ तो स्टीवन स्मिथ आते हैं, जो कि हालांकि ऊपर खेल सकते हैं, पर इनका स्ट्राइक रेट टी ट्वेंटी में इतना अच्छा नहीं है, तो इनको प्रमोट नहीं किया जाएगा और ये नीचे ही खेलेंगे। वहीं मैथ्यू वेड अगर विकेट गिरते हैं तो स्टीवन स्मिथ ऊपर खेल सकते हैं, हालांकि नीचे ही खेलते हैं। वहीं मैथ्यू वेड आते हैं जिन्होंने गजब की फॉर्म दिखाई है अभी कुछ लास्ट मैचेस से। आपने इंडिया में देखा ही होगा कि किस तरह रन मारे थे इन्होंने और australia को मैच जिता दिया था उस दिन। वहीं नीचे आते हैं पैट कमिंस, फिर Mitchell Starc and Adam Zampa and then Hazlewood. तो ये तो australia की प्लेइंग इलेवन थी। वहीं अगर अगर मैं बात करूँ westindies के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन की, तो यहाँ से ओपनिंग करते हुए हम ब्रैंडन ब्रैंडन किंग और इविन लुइस दिख सकते हैं। वहीं तीसरे नंबर पर जॉनसन चार्ल्स खेलेंगे। तो ये तो इनके आ, तीन ओपनर है। यहाँ पे काइली मेयर्स को भी जगह मिल सकती है। आ, देखते हैं जॉनसन चार्ल्स खेलते हैं या काइली मेयर्स उनकी जगह लेते हैं। आ, वहीं चौथे नंबर पे निकोलस पूरन खेलेंगे जो कि westindies के कैप्टन भी है। फिर आते हैं रैमन रैफियर, जिन्हों जिनको अभी तक टी ट्वेंटी आई का ज़्यादा एक्सपीरियंस तो नहीं है। अभी तक इन्होंने सात मैच खेले हैं जिसमें इन्होंने एक सौ अठहत्तर रन बनाए हैं, वहीं दो विकेट भी लिए हैं। तो बॉलिंग भी करते हैं, ऑलराउंडर है। वहीं आते हैं नीचे रोमन पोअल, जो कि as a finisher role play करेंगे इस west Indies team में।
फिर आते हैं जेसन होल्डर, जो कि हमें एक ऑलराउंडर सेक्शन में मिलेंगे, जो बॉलिंग और बैटिंग दोनों सेक्शन से हमें पॉइंट दे सकते हैं, तो एक मस्त पिक बन जाते हैं वेस्ट इंडीज़ की साइड से। फिर आते हैं ओडिन स्मिथ, जो कि हार्ड हिटिंग बैट्समैन के साथ अच्छे बॉलर भी हैं, तो हो सकता है हम इनको आज gl में ट्राई करें। फिर आते हैं Akeal Hosein, then Alzarri Joseph and Obed McCoy. तो ये तो प्लेइंग इलेवन थी वेस्ट इंडीज़ की। अगर तो यहाँ वेस्ट इंडीज़ का पलड़ा भारी है, हालांकि वेस्ट इंडीज़ पिछली सीरीज हार के आ रही है, वही australia का परफॉर्मेंस कुछ मैचेस से बहुत अच्छा रहा है और वर्ल्ड चैंपियन भी बने थे लास्ट अभी जो वर्ल्ड कप हुआ था। तो देखते हैं आज कौन सी टीम कैसा परफॉर्मेंस देती है। फिर आते हैं कुछ की पॉइंट्स जो आपको टीम बनाने में हेल्प करेंगे। तो यहाँ से अगर मैं आरन फिंच की बात करता हूँ तो यहाँ से ये वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ इनका एवरेज इतना अच्छा नहीं है और इस ग्राउंड पे इनके स्टेट्स भी इतने अच्छे नहीं हैं जब जब ये खेले हैं इस ग्राउंड पे, तो आप इनको टीम से आज बाहर कर सकते हैं। वहीं नीचे बात करूँ तो यहाँ से हमारे David Warner, Glenn Maxwell and Adam Zampa must pick है, इनको टीम में ज़रूर रखिएगा। वहीं ग्लेन मैक्सवेल इस मैदान पे बहुत अच्छा खेलते हैं, तो आप इनको आज जेल में एज ए कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। फिर आते हैं Jason Holder and Nicholas Pooran, जो कि वेस्ट इंडीज साइड से एक अच्छे पिक बन सकते हैं। फिर काइली मेयर्स की अगर बात करूँ तो आज अगर खेलते हैं तो ये हमारे मस्त पिक होंगे, क्योंकि इन्होंने पिछले कुछ मैचेस से वेस्ट इंडीज़ के लिए बेहतरीन परफॉर्मेंस किया है एज ए ओपनर। अगर मैं न्यूज़ अपडेट की बात करता हूं तो यहाँ से जो सिमरन हेटमायर है वो इस सीरीज को वर्ल्ड कप मिस कर रहे हैं वेस्ट इंडीज़ के साइड से, क्योंकि उन्होंने अपनी फ़्लाइट मिस कर दी है। हालांकि वेस्ट इंडीज़ ने उनके लिए एक और फ़्लाइट रीशेड्यूल करी थी और उन्होंने वो भी मिस कर दी, तो उनको स्क्वाड से बाहर कर दिया गया है और एस ब्रुक्स को उनकी जगह स्क्वाड में एज ए रिप्लेसमेंट ऐड भी कर दिया गया है। तो निकोलस पूरन को एडम जंपा से खतरा बन सकता है। I think Shimron Hetmyer यहाँ की जो सीरीज़ है वो मिस कर रहे हैं, तो आप इनको कंसिडर मत कीजिएगा। uh, इनको कंसिडर करना नहीं है। हम्म, तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज की इनिशियल टीम की। तो आज हमने विकेट कीपिंग सेक्शन में निकोलस पूरन को जगह दी है, आ, वहीं आप जॉनसन चार्ल्स को भी रख सकते हैं आ, अगर आपका मन हो तो। वहीं अगर बैट्समैन में बात करूँ तो यहाँ से David Warner, Aaron Finch and Evin Lewis को हमने जगह दी है। वहीं ऑलराउंडर सेक्शन में हमने Jason Holder and then Glenn Maxwell and Mitchell Marsh को जगह दी है। अगर मैं बॉलिंग सेक्शन की बात करूँ तो यहाँ से हमने रखा है जेसन जे होजल हेजलवुड को, स्टार्क एंड then Zampa.
तो यहाँ से हमने ओडिन स्मिथ को भी वेस्ट इंडीज़ के साइड से जगह दी है। तो ये तो हमारी इनिशियल टीम थी। फाइनल टीम के लिए आप टेलीग्राम से जाके जुड़ जाइए, वहीं आपको हमारी फाइनल टीम मिलेगी। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जुड़े रहिए आगे आने वाले सब वीडियोस को और सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। तो थैंक यू.